बोलो सियावर रामचंद्र की जय, बोलिए रति रमन घन श्याम की जय, श्री राधा रानी की जय, राधे राधे। धर्म की जय हो, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, विश्व का कल्याण हो, नगर बस्ती की जय हो, नगर बस्ती की जय हो, गौ हत्या बंद हो, गौ हत्या बंद हो, गंगा अवंध हो, गंगा अवंध हो, भारत अखंड हो, भारत अखंड हो। हेलो नमस्कार आदाब सलाम सत श्री अकाल, केम छो कस्य काय केरो हाले केना छी यहाँ सब कैसन वानी, how are you, कैसे हैं आप लोग, केमन आचो, मनक्कम खम्मा गनी हुकुम, केमती अच्छंती की खबर, नमस्तुभ्यम। देवी और सज्जनों, आज के इस वीडियो में मैं यानी कि राजा मिश्रा आपके साथ चर्चा करने जा रहा हूं 14, 15 और 16 जनवरी का समय आपके लिए कैसा रहेगा। आपके मन में इस समय में एक शंका ने भी जन्म ले लिया होगा कि मकर संक्रांति कब मनाया जाए, 14 तारीख को या 15 तारीख को, 14 जनवरी और 15 जनवरी, किस दिन मकर संक्रांति मनाया जाए, किस दिन सूर्य का प्रवेश मकर राशि में होगा। देवी और सज्जनों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मकर संक्रांति 15 जनवरी को मनाया जाएगा। इसके पीछे का कारण ये कि सूर्यदेव मकर राशि में रात को आठ बज के सत्तावन मिनट में प्रवेश ही करेंगे, रात को आठ बज के सत्तावन मिनट, जिसके कारण से मकर संक्रांति 15 तारीख को होगी। अथवा दूसरे शब्दों में कहूं तो रात 14 तारीख को रात आठ बज के सत्तावन मिनट के बाद आप कभी भी मना सकते हो, नहीं, लेकिन अगला दिन सूर्योदय 15 तारीख है तो 15 तारीख को ही मकर संक्रांति होगी। कुछ लोग कहते हैं कि रविवार है, रविवार को खिचड़ी नहीं खानी चाहिए, तिल नहीं छूना चाहिए। वो नियम है, ऐसा नहीं है कि वो नियम नहीं है, वो गलत कहते हैं, लेकिन वो एक सामान्य नियम है और ये एक विशेष परिस्थिति है, नहीं।
इसीलिए 15 तारीख को आप खिचड़ी भी खाएं और तिल का भी दान करें। 15 तारीख को सुबह सुबह ये प्रयास रहे कि आप सभी दर्शक कुछ न कुछ दान कर लें, खास करके तिल का तो जरूर दान करें और कुछ ब्राह्मणों को भोजन जरूर करवाएं। जिनको ब्राह्मण ना मिले कुछ गरीबों को भोजन करवाएं, कुछ महात्माओं को भोजन करवाएं, कुछ साधु संत को भोजन अवश्य करवाएं। तो देवी और सज्जनों, आइए चर्चा को आरंभ करते हैं और इसको समझने का प्रयास करते हैं कि आपके लिए 14, 15 और 16 तारीख का समय कैसा रहने वाला है, किस मामले में बढ़िया और किस मामले में खराब रहेगा, इसको समझेंगे। सबसे पहले 14, 15 और 16 तारीख के पंचांग की जो कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं उसको श्रवण कर लिया जाए। देवी और सज्जनों, 14 तारीख को सप्तमी तिथि है, शनिवार का दिन है। चंद्रमा तुला राशि में रहेंगे छह बज के अड़तालीस मिनट के बाद, यानी कि हमारा ये राशिफल 14 तारीख को छह बज के अड़तालीस मिनट के बाद आप पर में लागू होगा। शुभ समय जो है आपके लिए बारह बज के नौ मिनट पीएम से बारह बज के इक्यावन मिनट पीएम तक का अभिजीत मुहूर्त है, इसलिए इस समय में, इसलिए इस समय में आप कोई भी शुभ काम कर सकते हैं। और दिशाशूल पूरब दिशा की तरफ है, संभव हो तो 14 तारीख को पूरब दिशा की यात्रा ना करें। 15 तारीख को अष्टमी तिथि है, रविवार का दिन है, चंद्रमा तुला राशि में रहेंगे। शुभ समय बारह बज के नौ मिनट पीएम से बारह बज के इक्यावन मिनट पीएम तक का है। दिशाशूल जो है सो पश्चिम दिशा की तरफ है, अर्थात 15 तारीख को पश्चिम दिशा की यात्रा ना करें। 16 तारीख को नवमी तिथि है, सोमवार का दिन है, चंद्रमा तुला राशि में रहेंगे। शुभ समय बारह बज के नौ मिनट पीएम से लेकर के बारह बज के इक्यावन मिनट पीएम तक का। दिशाशूल इस दिन पूरब की तरफ है, यानी कि 16 तारीख को पूरब दिशा की यात्रा नहीं करेंगे। आइए समझने का प्रयास करते हैं एक एक करके मेष से लेकर मीन तक की कहानी को कि क्या कहता है आपके लिए। देवी और सज्जनों, चंद्रमा क्योंकि तुला राशि में है, इसीलिए मेष राशि वालों के लिए यहाँ पर में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के सप्तम भाव में यहाँ पर में चंद्र प्रवेश करेंगे मेष राशि वालों के लिए। कुंडली के सप्तम भाव में चंद्रमा का प्रवेश क्या दर्शाता है, क्या कह रहा है, उसको समझिए। चंद्रमा का प्रवेश कह रहा है देवी और सज्जनों कि मेष राशि वाले जातक को इस समय यानी कि 14, 15 और 16 जनवरी को कुछ धन के लाभ का योग बन रहा है। क्या कुछ धन का लाभ मिलेगा? आपको पर्याप्त काम सुख की प्राप्ति होगी, आपको पर्याप्त सेक्सुअल सेटिस्फैक्शन प्राप्त होगा, पर्याप्त काम सुख प्राप्त होगा। छोटी-छोटी लाभदायक यात्राएं भी आपको करने को मिलेगी। छोटी-छोटी यात्राएं करेंगे वो भी आपके लिए लाभदायक साबित होगा। देवी और सज्जनों, वाणिज्य तथा व्यवसाय यानी कि बिजनेस और वाणिज्य और व्यवसाय दोनों में जो है, बिजनेस में जो है आपका लाभ का विशेष योग आपके लिए बन रहा है। महर्षि का तो ये भी कहना है कि उत्तम भोजन, क्षीर आदि पेय पदार्थ का आप श्रम, ग्रहण करेंगे, आपको प्राप्त होगा और शयन सुख भी प्राप्त होगा, स्वास्थ्य भी आपके लिए अच्छा रहेगा। वाहन और ख्याति की प्राप्ति के भी आपके लिए विशेष योग मेष राशि वाले बन रहे हैं। यानी कि मेष राशि वालों के लिए समय जो है सो हर मामले में अच्छा दिखाई दे रहा है। मेष के बाद अब चर्चा करेंगे वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों के लिए कुंडली के छठे भाव में चंद्रमा का प्रवेश, यानी कि यहाँ पर में वृषभ राशि वालों के लिए, तो वृषभ राशि वालों के लिए कुंडली के छठे भाव में चंद्रमा का प्रवेश ये दर्शाता है कि वृषभ राशि वाले जातक को भी कुछ धन लाभ मिलेगा। आप सिर्फ मेष राशि वाले नहीं ले लोगे सारा का सारा, कुछ वृषभ राशि वालों को भी मिलेगा और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। महर्षि का कहना है कि इस समय में आपको यश और आनंद, क्या यश और आनंद की प्राप्ति होगी, आपको यश की प्राप्ति होगी, आपकी प्रतिष्ठा चारों तरफ बढ़ेगी। और कह रहे हैं कि महिलाओं से आपका संपर्क बढ़ेगा, अपने घर में भी सुख की प्राप्ति होगी। शत्रु अगर आपसे टकराने का इस समय में प्रयास करता है तो उसकी पराजय होगी। महर्षि का कहना है कि रोग का नाश होगा, परंतु खर्चा अधिक होगा, व्यय अधिक होगा, आपको उससे थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत है। वृषभ के बाद बारी आती है मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए जो है सो चंद्रमा कुंडली के पंचम भाव में विराजमान रहेंगे। कुंडली के पंचम भाव में चंद्रमा मिथुन राशि वालों के लिए विराजमान होने के कारण मिथुन राशि वालों को कुछ परेशानी का सामना करना पड़ेगा। कैसे?
तो महर्षि कह रहे हैं कि दिशा शूल जिस दिशा में हमने आपको बताया 14, 15 और 16 तारीख को, उस दिशा में तो यात्रा आपको भूल से भी नहीं करनी है, नहीं तो यात्रा में कष्ट और दुर्घटना की प्रबल संभावना दिखाई दे रही है। कार्य सफल होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। देवी और सज्जनों, मन में अशांति के योग दिखाई दे रहे हैं, मन अशांत रहेगा। धन हानि की भी कुछ संभावना, पेट में कुछ जलोदर आदि रोग की भी कुछ संभावना आपके लिए दिखाई दे रही है। कामुकता में वृद्धि यानी कि काम वासना में वृद्धि के योग तथा उचित सलाह इस समय में आप किसी को दे नहीं पाएंगे। यानी कि मिथुन राशि वालों के लिए ये समय अच्छा नहीं कहा जा सकता। मिथुन के बाद अब चर्चा करेंगे कर्क राशि के बारे में। कर्क राशि, कर्क राशि वालों के लिए कुंडली के चौथे भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के चौथे भाव में चंद्रमा का प्रवेश कर्क राशि वाले जातक के लिए ये दर्शा रहा है देवी और सज्जनों की अपने ही लोगों से वाद विवाद की संभावना, स्वजनों से विवाद की संभावना दिखाई दे रही है। आपका चित्त, आपका मन चंचल रहेगा। छाती में किसी प्रकार के विकार की भी संभावना आपको दिखाई दे रही है। आपके छाती में, हृदय में किसी प्रकार की परेशानी अगर है तो इस समय में सावधान रहें। भोजन अगर सही समय पर ना मिले तो गुस्से पर काबू रखें, क्योंकि भोजन सही समय पे आपको नहीं मिल पाएगा इस समय में। नींद में अगर कोई बाधा भी डाल दे तो क्रोध ना करें, इस समय में सावधान रहें। देवी और सज्जनों, जल तथा स्त्री जाति से भी कुछ भय के योग दिखाई दे रहे हैं। समाज में भी अपमान का भय दिखाई दे रहा है। स्त्री सुख में पुरुषों को और यानी कि जीवन साथी के सुख में एक दूसरे को आपको कमी दिखाई देगा। इस समय में प्रेमी प्रेमिका के सुख में इस समय में आपको कमी दिखाई देगी। कर्क के बाद बारी आती है सिंह की। सिंह राशि वालों के लिए कुंडली के तीसरे भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के तीसरे भाव में, जिसके कारण से सिंह राशि वाले जातक के लिए महर्षि का कहना है कि धन की प्राप्ति का विशेष योग बनेगा, आपको पैसा विशेष मिलेगा, वस्त्रादि का सुख भी प्राप्त होगा, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा।
शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेंगे, मन प्रसन्न रहेगा, प्रेमी प्रेमिका के साथ वक्त बिताने का अवसर भी प्राप्त होगा और देवी और सज्जनों बंधुजनों से लाभ मिलने के योग भी दिखाई दे रहे हैं। व्यक्तियों से संपर्क बढ़ेगा और भाग्य में भी वृद्धि के योग दिखाई दे रहे हैं। यानी कि सिंह राशि वालों के लिए भी समय काफी अच्छा रहने वाला है। सिंह के बाद राशि चक्र के छठे राशि जिसका नाम है कन्या। कन्या के लिए चंद्रमा कुंडली के दूसरे भाव में प्रवेश करेंगे। कुंडली के दूसरे भाव में चंद्रमा का प्रवेश जो है सो ये दर्शा रहा है कि कन्या राशि वाले जातक को इस समय में मानसिक संतोष नहीं रहेगी, मानसिक असंतोष की प्राप्ति का योग लग रहा है। देवी और सज्जनों, महर्षि का कहना है कि कुटुंब से आपका संबंध भी अच्छा नहीं रहेगा इस समय में। कन्या राशि वाले आपके परिवार के लोगों के साथ ही आपका संबंध इस समय में बढ़िया नहीं रहेगा। देवी और सज्जनों, महर्षि का कहना है कि और क्या तो और नेत्र से संबंधित पीड़ा या कोई अन्य रोग भी आपको परेशान कर सकता है, यानी कि आंख से संबंधित परेशानी या कोई दूसरी बीमारी भी आपको परेशान कर सकती है। देवी और सज्जनों, महर्षि का कहना है कि अच्छा भोजन व सुख प्राप्त इस समय में होना थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल लग रहा है। महर्षि का कहना है कि कार्यों में और सफलता के योग, पाप कर्मों में प्रवृत्ति और विद्या में अरुचि के योग आपके लिए दिखाई दे रहे हैं। इस समय में आपका समय आपके पक्ष में नहीं है। कन्या के बाद अब बारी आती है किस राशि की? तो बारी है तुला राशि की। तुला राशि वालों के लिए कुंडली के प्रथम भाव में चंद्रमा का प्रवेश होगा। कुंडली के प्रथम भाव में चंद्रमा का प्रवेश देवी और सज्जनों ये दर्शाता है कि तुला राशि वालों के लिए तो ये समय बड़ा ही सुखद रहने वाला है, यानी कि इस समय में तुला राशि वाले जातक को सुख की प्राप्ति होगी। क्या होगा? सुख की प्राप्ति होगी। सुख के साथ साथ आनंद भी मिलेगा, आप आनंदित भी महसूस करेंगे, बड़ा आनंद आपको प्राप्त होगा। अगर किसी प्रकार की बीमारी से आप पीड़ित हैं तुला राशि वाले, तो इस समय में आपको उस बीमारी से राहत देखने को मिलेगी। वो बीमारी आपको इस समय में परेशान नहीं कर सकती है।
देवी और सज्जनों, महर्षि का कहना है कि उत्तम भोजन प्राप्ति का योग, उत्तम भोजन, बढ़िया वस्त्र और सैया सुख। क्या क्या? उत्तम भोजन, बढ़िया वस्त्र और सैया सुख के प्राप्ति का विशेष योग तुला राशि वालों के लिए इस समय में बन रहा है। जीवन साथी के साथ अथवा प्रेमी प्रेमिका के साथ वक्त बिताने का अवसर भी आपको प्राप्त होगा। उपहार और धन प्राप्ति के विशेष योग आपके लिए तुला राशि वाले बन रहे हैं। देवी और सज्जनों, तुला राशि वालों के लिए यह समय हर मामले में बड़ा ही सुखद और अच्छा दिखाई दे रहा है। तुला के बाद अब बारी आती है वृश्चिक राशि की। राशि का क्या नाम है भैया? वृश्चिक राशि। वृश्चिक के लिए चंद्रमा कुंडली के द्वादश भाव में प्रवेश करेंगे। वृश्चिक के लिए चंद्रमा का द्वादश भाव में प्रवेश ये दर्शाता है देवी और सज्जनों कि वृश्चिक राशि वाले जातक को शारीरिक कष्ट की संभावना दिखाई दे रही है। हेल्थ वाइज किसी प्रकार की इशू आपको परेशान कर सकती है। स्वास्थ्य संबंधित समस्या आपके सामने में आ सकती है। और महर्षि कह रहे हैं कि विशेषकर आंख से संबंधित समस्याएं आपके सामने में आएगी। धन और मान के हानि का भी योग, पुत्रादि का सहयोग इस समय में कम प्राप्त होना, मानसिक चिंताओं का बढ़ जाना और खर्चा अधिक होना, यही वृश्चिक राशि के भाग्य में 14, 15 और 16 तारीख को दिखाई दे रहा है। वृश्चिक के बाद देवी और सज्जन बारी आती है धनु राशि की। धनु राशि वालों के लिए चंद्रमा कुंडली के एकादश भाव में प्रवेश करेंगे और एकादश भाव में चंद्रमा का प्रवेश तो धनु राशि वालों के लिए समझो कि वरदान साबित हो जाएगा। जैसे कि 14, 15 और 16 तारीख को महर्षि का कहना है कि आपके आय में वृद्धि के योग दिखाई दे रहे हैं, आपकी आमदनी बढ़ने लगेगी। इस समय में 3 दिन में अनुभव करेंगे कुछ आमदनी बढ़ गई, कुछ पैसा ज़्यादा आ गया। धनु राशि वाले महर्षि का कहना है कि व्यापार में भी खूब लाभ मिलने की संभावना इस समय में दिखाई दे रही है। पुत्रादि से सुख प्राप्त होगा, उत्तम भोजन समय पर मिलेगा, मित्रों के साथ हास परिहास और स्त्री सुख में समय व्यतीत होगा। यानी कि दोस्तों के साथ हास परिहास का अवसर, और प्रेमी प्रेमिका अथवा जीवन साथी के साथ वक्त बिताने का मौका भी आपको दिया जाएगा। मन बड़ा प्रफुल्लित रहेगा और उसी प्रफुल्लित मन के साथ महत्वाकांक्षाओं की आपकी पूर्ति होगी। देवी और सज्जनों, महर्षि का कहना है कि इस समय में आपको अपोजिट जेंडर से विशेष लाभ का योग बन रहा है और जो लोग खास करके लिक्विड का कारोबार करते हैं, तरल पदार्थ का काम करते हैं, उनको तो और ज़्यादा विशेष फायदे के योग दिखाई दे रहे हैं। तो धनु के लिए समय बढ़िया। बात रही मकर राशि वालों की, तो मकर के लिए चंद्रमा का प्रवेश कुंडली के दसम भाव में होगा। कुंडली के दसम भाव में चंद्रमा का प्रवेश मकर राशि वाले जातक के लिए ये दर्शाता है कि मकर राशि वालों के लिए समय बड़ा सुखद रहने वाला है, बहुत अच्छा रहने वाला है। कैसे? तो मकर राशि वालों के लिए महर्षि कह रहे हैं कि आपके अभिष्ट कार्यों की सिद्धि होगी, यानी कि जिस कार्य को करने की आपकी इच्छा थी, जो आपकी चाहत थी, वो कार्य सफल होगा। देवी और सज्जनों, महर्षि का कहना है कि इतना ही नहीं तो और क्या, तो सभी कार्य बड़े सरलतापूर्वक आपके पूर्ण हो जाएंगे। इस समय में आपका स्वास्थ्य भी बढ़िया रहेगा। हेल्थ वाइज किसी प्रकार की इशू थी तो उसमें भी राहत देखने को मिलेगी। और महर्षि का कहना है कि राज्य की ओर से, सरकार की ओर से, मालिक के तरफ से, सीनियर कर्मचारी के तरफ से धन और सम्मान के प्राप्ति का विशेष योग आपको दिखाई दे रहा है। देवी और सज्जनों, नौकरी में पदोन्नति के योग, उच्चाधिकारी का प्रसन्न होना और उत्तम गृह सुख की प्राप्ति, यही आपके लिए इस समय में विशेष योग बन रहा है। बड़ा सुंदर और सुखद समय रहेगा। मकर के बाद बारी आती है कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों के लिए कुंडली के नवम भाव में चंद्रमा का प्रवेश ये दर्शाता है कि कुंभ राशि वालों के लिए समय ये अच्छा नहीं रहने वाला है। इस समय में हर तरफ से कुछ न कुछ परेशानी दिखाई देगी कुंभ राशि वाले। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि व्यवसाय में भी हानि के योग, बच्चों के साथ मतभेद की स्थिति, स्वास्थ्य अच्छा ना रहना, पेट से संबंधित किसी प्रकार की समस्या का सामना करना, भाग्य का साथ नहीं मिलना, शत्रु के द्वारा परेशानी और राज्य की ओर से भी कुछ परेशानी के योग आपको दिखाई दे रहे हैं। यानी कि कुंभ राशि वालों के लिए ये समय बढ़िया नहीं लग रहा है। कुंभ के बाद अब बारी आती है मीन राशि की। मीन राशि राशि चक्र की अंतिम राशि और कुंडली के बारहवें भाव में प्रवेश, ये दर्शाता है देवी और सज्जनों कि इस समय में शारीरिक कष्ट की संभावना आपको दिखाई दे रही है। मीन राशि वाले हेल्थ वाइज इशू के कुछ योग, जैसे कि अपच हो जाना, भोजन जो करेंगे या तो बहुत ज़्यादा कर लेंगे अथवा रुचि इतनी ज़्यादा जग जाएगी, इतना ज़्यादा मन करेगा खाना का, अथवा कुछ ऐसी चीज़ें ले लेंगे जो आपको पचेगा नहीं, पेट से संबंधित किसी प्रकार की समस्या, सर्दी, खांसी, जुकाम और श्वास से संबंधित समस्या आपको विशेष परेशान कर सकता है। लड़ाई झगड़ा, वाद विवाद, मानसिक कलेश की स्थिति भी आपके सामने में आ सकती है। देवी और सज्जनों, नियत समय पर अच्छा भोजन प्राप्त नहीं हो पाएगा इस समय। अचानक से किसी प्रकार की परेशानी अगर सामने आती है तो उससे उलझने के लिए, उसके साथ टकराने के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। धन के भी कुछ हानि का योग दिखाई दे रहा है जो ठीक नहीं है आपके लिए। तो इस समय में मीन राशि वाले 14, 15, 16 तारीख को थोड़ा सा मन को कंट्रोल में रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो देवी और सज्जनों, यही थी मेष से लेकर के मीन तक की कहानी जो हमने आपको सुनाई। कैसा रहेगा 14, 15, 16 तारीख आप समझ चुके हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। बोलिए राधे राधे।